और इसे बीच सुत्रों के हवाले से एक बड़ी खबर आरी जहां राहूल गांधी बनेंगे नेता विपक्ष सुत्रों के मतावे की पुरी जानकादी सुत्रों के मतावे कॉंग्रेस में अंदर खाने विचार चल रहा है कि राहूल गांधी लोकसभा में नेता विपक्ष बन बिल्कुल देखे काफी हद तक संभावनाएं हैं कि अब जो कॉंग्रेस का नेता विपक्ष की जिम्मेदारी होगी वो राहुल गांधी के कंधो पर होगी क्योंकि कांग्रेस के पास एक बड़ा जनाधार अब मिला है उनके पास करीब करीब सौ सीटों के आसपास हैं निननारनी सीटे इस चुनाव में आई हैं और अभी तक जो उनकी पिछली लोग सभाव में नेता विपक्ष की जिम्मेदा कारी ने भार रहते हैं अधीर रंजन चौधरी पश्यमंगार से वो चुनाव हार गए हैं और दूसरा ये के कंग्रेस में इस वक्त और कोई इतना मजबूत चेहरा नहीं आरा जो मजबूती से अपनी बात रख सके जैसे राहुल गांधी ने यातरा निकाली भारत जोड़ निया यातरा निकाली तो तमाम उन्होंने पर गया लोगों को अपने साथ जोड़ा और एक तरह से वो एक नई रिफॉर्म किया काफी लोग इस दौरान उनका साथ छोड़के चले गए लेकिन अब पार्टी ने जो नतीजे आए हैं उससे काफी उससाहित है और इसका पू पूती से रखें इसकी जो एक लॉबिंग है वो शुरू हो चुकी है और अंदर खाने जो कॉंग्रेस के बड़े नेता हैं चाहे वो विवेक तनखा हो या मरीकम कटेगोर हो या दूसरे मनीश्तिवारी हो दूसरे जितने भी बड़े नेता हैं सब ये चा रहे हैं कि इसके पास एक बड़ा चेहरा जो बोल भी सके और मुद्दो को रख सके तो वो सबको नजर आ रहा है कि राहूल गांधी है और अब अठारवी लोग सभा में उनको ये नई जिम्मेदारी मिल सकती है जिससे वो जो उन मुद्दो को लेकर जनता के बीच में जुड़े अब उनका जिस तरीके से इस बार रिजल्ट आया है परिडाम आया है अच्छी खासे मतों के साथ उन्होंने जीत हासल की है उसके बाद उनकी जिम्मेदारी और बढ़ती हुई नजर पहले से ही आ रही थी और अगर वो नेतब विपक्ष की जिम्मेदारी संभालते है अगर ये पश्ट हो जाता है अश्रफ तो जाहिर से बात है कि संसद में सत्तपक्ष के सामने एक मजबुत विपक्ष को पेश करना और उसका प्रतिनिद्द्व करना बहुत मत्वपूर होता है अश्रफ बिल्कुल देखिए क्योंके अब बात है नंबर्स की अभी तक कॉंग्रिस के पास अपने सत्रवी लोग सभा में जो संसद थे वो कम थे पचास के आसपास बावन के नंबर थे लेकिन इस बार उनके नंबर्स बढ़ गए हैं अब वो 99 के आ गए हैं करीब करीब 100 बान के च यहाँ हो सकता है तो एक नंबर है कि 100 के उपर यह 100 के आज पास की स्थिती में जो बात अपनी जनता की जी राहूल गांथी करतीय कर ती आंजाये वो किसानों की हो, प्रॉब्स दावां की हो, जाई मेहिंगाई की हो तो उन अश्रे कांग्रेस को के जितने नेता हैं वो राहुल गांधी को दे रहे हैं और इसी वज़ा से उनको आगी जिम्मेदारी भी नेता विपक्ष की राहुल गांधी को दी जा रही है और इसके पीछे यही कि उन्होंने बहुत अच्छे से पार्टी को रिफॉर्म किया एक कोई मजबूत चेहरा नजर नहीं आ रहा जो जन्ता की आवाज बने अश्राफ अश्राफ आपको रोकना चाहेंगे शुक्रिया जानकानी के लिए और इसे भी चखलेश यादफ क्या कुछ कह रहे हैं वो भी सुनाते हैं सब के लिए खुशी की बात होती है लेकिन खुशी जों पर बस किसी का नहीं चलता है लेकिन जहां कहीं भी निताजी रहे होंगे या होंगे उन्हें अच्छा लग रहा हो कि समाजवादियों ने आज उत्तमदेश में बहुत सीटें जीती हैं श्ить लेक्ट के लिया ये वह्ति को लिए बड़ी है और पी डिये के लिए लोगों को जागरू करना पी डिये आंधोलन के लिए लोगों को जोड़ना पी डिये के तमाम सवाल है उनों का जवाब सरकार से मांगना मन लिजए सबसे बतिस्शित ये जैन्यू है क्या PDA परिवार वहाँ पंदे परसेंट से भी जादा है मान लिजे और प्रतिसी इंस्ट्टिशन्स है उसमें PDA परिवार के लोग कितने है तो PDA की जीच जरूर हुई आज UP में लेकिन PDA को लेकर के लड़ाई जो लड़ी जा रही है वो लंबी लड़ाई है जो बाबा साथ भीमराब विगर जी लड़ते थी डाक्टर रामन लोहिया जी ने जो अपने जीवन वर लड़ने का काम किया नेता जी ने वो रास्ता हम लोगो दिखाया है उस रास्ते पे लगाता हम लोग चले लिए ये ये टार्वे अगरता। ये टार्वे ये टिन कि सरिव onsनुपित है। लूपी कर दो आति हमेने हैबंदू कर दो हमोना कि ऐसे दौन है दिली में है और काफी हलचल हो रही है हाला कि मेडिया जो है बौके पर पहुंचे हुई है और सियास्ती समय करनों को लेकर जो बाच्छीत हो रही है अखली शादव अपनी प्रेतिकरिया देती हुए नज़रा रहे एक बार फिर से आप सुनिए क्या कुछ कहने अखली अंतमाम समय करनों को लेकर बाच्छीत और अखली शादव इस वक्त दिली में है और चलिए अब देखेंगे तेज अंताज में खबरें